नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई वीडियो में। इस चैनल पे मैंने काफ़ी अरसे से वीडियो नहीं डाली है, तो मैंने सोचा जो प्रोडक्ट वगैरह मैं इस्तेमाल करता हूँ उनका रिव्यू करूँ। अभी दो तीन माइक खरीदे मैंने वायरलेस, तो मैंने सोचा उनका रिव्यू करूं। उसमें सबसे सस्ता माइक जो मैंने खरीदा है वो है ये boya का। आप देख सकते हो ये boya का वायरलेस माइक्रोफोन है, ऐसे टाइप सी वाला है, टाइप सी की पिन है इसमें एक, और यहाँ पर एक माइक मिलता है। इसमें दो बटन मिलते हैं, पहला एनआर वाला और एक पावर वाला। पावर वाला आपको पता होगा, पावर करने के लिए ऑन, और एनआर वाला है नॉइस रिडक्शन, यानी कि अगर आपके बैकग्राउंड में ज़्यादा आवाज़ आ रही है, शोर है, तो उसको वो फिल्टर आउट कर देता है। बहुत ही प्रीटी सिंपल, यही दो चीज़ मिलती है, एक चार्जिंग के लिए केबल मिलता है, उसके अलावा और कुछ मिलता नहीं है। इसकी कीमत लगभग 2300 मिली मुझे। अभी यहाँ पर फेस्टिवल सेल वगैरह चल रही थी तो उसमें ये मिल गया मुझे। वैसे बाईस सौ तेईस सौ रुपये का आपको ये मिल जाएगा, अमेजोन से या कहीं से भी ले सकते हो। लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से भी खरीद सकते हो। ऐसे दिखने वाले ना बहुत सारे चाइनीज़ माइक भी आते हैं, और पर वो इतना अच्छे से परफॉर्म नहीं करते, ये उनसे बेटर परफॉर्म करता है। मैं आपको बता दूं, उसी चीज़ के इसमें पैसे दिए गए हैं, नहीं तो ऐसे दिखने वाले जो माइक हैं आप देखोगे चीप वाले आते हैं, वो छः सौ पाँच सौ रुपये के भी आ जाते हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, वो भी मेरे पास रखे हैं, पर उनका अच्छा इतना अच्छा रिजल्ट नहीं होता है इसी फॉर्म फैक्टर में इतना ज़्यादा बढ़िया। तो इनके कुछ स्पेक्स मैं बता देता हूँ। Boya B Y V ten model number है और ओमनी डायरेक्शनल है, ये टाइप सी पोर्ट के साथ आता है, और ये अलग अलग में भी आता है, मतलब ये आईफोन वाला भी आता है, पर ये वो वाला मॉडल नहीं है। 50 मीटर का वायरलेस ट्रांसमिशन है, मतलब इसको लगाकर 50 मीटर तक आप बात कर सकते हैं। इसके सैंपल मैं लास्ट में दिखाऊंगा आपको, ठीक है। आ, म्यूट है, म्यूट भी कर सकते हो एक बटन दबाकर। इसकी जो क्लिप है 36 रोटेट हो जाती है, यानी कि जो ये कॉलर में लगाने के लिए क्लिप क्लिप है इसकी, ये जो आप पास से देख सकते हो, ये जो क्लिप है इसको पकड़ के रखो तो ये पूरा माइक भी ऐसे रोटेट हो जाता है। तो इसका मतलब है आप अपने कॉलर पे अपने हिसाब से ऐसे ऐसे करके इसको लगा सकते हैं। बहुत अच्छा फीचर है ये। High performance noise reduction, noise reduction मिलता है, पीछे की जो भी आवाज़ वगैरह आ रही है उसको हटा सकते हो। इसको लगाकर अगर रखोगे और कैमरा में कुछ प्ले करोगे तो मतलब आपके फ़ोन में, तो ये हटाना नहीं पड़ता है, ऐसे ही प्ले आवाज़ आ जाती है। इसकी जो बैटरी लाइफ है दोस्तों 9 घंटे है, ये कंपनी क्लेम करती है, मैंने चेक नहीं किया है। और ऑटोमेटिक पेयरिंग है, ये सारे फीचर वगैरह इसमें लिखे हुए हैं। अब यहाँ पर ये इसके स्पेक्स वगैरह हैं। बहुत ही बेसिक माइक्रोफोन है और मेरे हिसाब से प्रोफेशनल लोगों के लिए नहीं है ये, जो स्टार्ट करते हैं यूट्यूब वगैरह, जो बेसिक वीडियो बनाते हैं उनके लिए हो सकता है ये। तो अब ये जो आवाज़ सुन रहे हो ये तो एक अलग माइक है, टाइफाई का है, इसको भी मैं रिव्यू करूंगा। अभी इसके बाद जो आप मेरी आवाज़ सुनोगे वो मैं इस माइक्रोफोन से रिकॉर्ड करूंगा। तो चलिए इस माइक से, इस वाले माइक से आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं, आपको सैंपल मिल जाएगा। तो अभी आप जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं वो boya के B Y V ten mic से रिकॉर्ड हो रही है, आप देख सकते हो इसी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है। इसको मैं अपने क्लिप पर लगा देता हूँ। इसका नॉइस रिडक्शन मोड भी मैं आपको चला के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर ये लग गया कॉलर पे, नॉर्मली जैसे लगाते हैं, और मैं बोल रहा हूँ हेलो। तो यहाँ पर मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो इस वक्त boya के B Y V ten budget microphone से रिकॉर्ड हो रहा है, जो कि टाइप सी वाला है। यहाँ पर इसमें आवाज़ में मैंने नॉइस रिडक्शन ऑफ कर रखा है, यानी ये आसपास की आवाज़ें भी कैच करेगा। पर पता है जब भी नॉइस रिडक्शन ऑन करते हैं तो वॉइस का प्रेजेंस गिर जाता है। बैकग्राउंड की नॉइस और बैकग्राउंड को तो वो इरेज करता है, साथ साथ जो वॉइस का प्रेजेंस है उसको भी ख़त्म कर देता है। और बजट माइक्रोफोन में ये चीज़ें ज़्यादा एक लेवल पर होती हैं। तो ठीक है, ये नॉर्मल आवाज़ है इस माइक्रोफोन की, तेईस सौ रुपये का माइक्रोफोन है। अब मैं इसका नॉइस रिडक्शन मोड ऑन करता हूँ और ये एक बार बटन दबाने से ये नॉइस नॉइस रिडक्शन इसका ऑन हो चुका है और ये ब्लू से ग्रीन लाइट हो गई है यहाँ पर। अब आप जो आवाज़ सुन रहे हैं ये नॉइस रिडक्शन ऑन करने के बाद है। इससे आपको एग्जाम्पल लगेगा कि वॉइस का प्रेजेंस कैसा गिरता है जब हम नॉइस रिडक्शन ऑन कर देते हैं। तो आपको एग्जाम्पल पता चल गया होगा वॉइस का, ये दिखा दिया इस माइक में और ज़्यादा बोलने के लिए कुछ है नहीं। फाइनली मैं यही बोलना चाहूँगा, इसके ये मोड को हटा देता हूँ मैं, और मेरे हिसाब से ठीक ठाक माइक होगा, आगे की वीडियो इसी से कंटिन्यू कर सकता हूँ मैं, तो कर दिया मैंने। तो <laughs> ये वीडियो भी रिकॉर्ड कर रहा है और ये एग्जाम्पल भी हो जाएगा। उन लोगों के लिए जो स्टार्ट कर रहे हैं, ज़्यादा प्रोफेशनल लोग अगर जो एकदम प्रोफेशनल ऑडियो एक्सपेक्ट करना चाहते हैं वो इस माइक्रोफोन से थोड़ा सा दूर रहें। बाकी आप जज बनिए, आपके सामने मैंने रिजल्ट रख दिया है। अगर ऐसी आवाज़ से आप काम चला सकते हैं तो आप बिल्कुल इसके लिए जा सकते हैं। मेरा जो रूम है वो फोम से ट्रीटेड है, तो वो भी एक फैक्टर आप कंसिडर कर लेना। आसपास का इन्वायरमेंट बहुत मैटर करता है। बाकी इस तरह की आपको आवाज़ मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही बजट सेगमेंट के गैजेट्स को आप देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.